Hello everyone, welcome back to Power Drag. आज बात करेंगे TATA PUNCH के बारे में। TATA PUNCH अपने सेगमेंट के अंदर एक माइक्रो एसयूवी है, बट अगर उसकी लुक्स एंड डिज़ाइन की बात करें या इंडियन मार्केट के अंदर कितनी सक्सेसफुल रही है उस चीज़ की बात करें तो कहीं ना कहीं TATA PUNCH के आने के बाद टाटा टियागो जैसी गाड़ी की सेल्स फिगर के ऊपर फ़र्क पड़ा है। हालांकि टाटा की गाड़ी ने किसी और कंपनी को तो कहीं का छोड़ा ही नहीं, बट अपनी गाड़ी की जो सेल्स फिगर है वो भी कम कर दी है। लोग TATA PUNCH को बहुत पसंद करते हैं, अच्छी गाड़ी है यार, आप लोगों को छः सात आठ लाख रुपए के अंदर गाड़ी मिल जाती है, सब कुछ फीचर मिल जाते हैं और टाटा की गाड़ी है, सॉलिड बिल्ड क्वालिटी है, सब कुछ चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती हैं। बट बहुत सारे TATA PUNCH के जो ओनर हैं उनका कहना है कि भाई जब से इन्होंने TATA PUNCH ev निकाली है उसके सामने जो पुरानी वाली TATA PUNCH है डेटेड सी लगने लगी है, अच्छी नज़र नहीं आती है। तो उन लोगों के लिए आज का वीडियो रहने वाला है जो लोग TATA PUNCH खरीदने का प्लान कर रहे हैं, जिनका प्लान है कि भाई इस साल के अंदर आप लोगों को TATA PUNCH लेनी है, तो ये वीडियो आप लोग देख लो, आपको मज़ा आ जाएगा, क्योंकि TATA PUNCH के ऊपर आ रहा है एक तगड़ा सा facelift. हाँ तो भाई टाटा अपनी पंच के ऊपर निकाल रहे हैं एक बढ़िया सा facelift. क्या कुछ ये नया अपने TATA PUNCH के facelift के अंदर देने वाले हैं, वो सारी चीज़ों की बात करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। और काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर ईवी से इंस्पायर्ड होंगी, बट सब कुछ आपको ईवी जैसा इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिलेगा, जिसका सबसे बड़ा रीज़न मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ क्या है। TATA PUNCH ev जो है उसके अंदर आप लोग देखोगे तो वो सत्रह अट्ठारह लाख रुपए के आसपास कॉस्टिंग करते हैं top of the line variant के अंदर। सत्रह लाख रुपए अगर कंपनी लेगी तो खाली इलेक्ट्रिक के नाम पर तो ले नहीं सकती है, तो उन्हें फीचर वीचर देने पड़ते हैं, वेंटिलेटेड सीट हो गई, थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा हो गया, तो ये सारी चीज़ें देनी पड़ती है। तो कुछ FEATURES में से ऐसे होंगे जो आपकी नॉर्मल जो पेट्रोल वाली जो अपनी TATA PUNCH आती है वो हो गई, या फिर सीएनजी में हो गई, इनके अंदर उसमें से काफ़ी सारे फीचर डिलीट होंगे, जिस वजह से गाड़ी आप लोगों को सस्ती भी पड़ेगी। तो सबसे पहले अगर इस गाड़ी के मैं यहाँ पे प्राइस के बारे में बात कर लेता हूँ तो अभी TATA PUNCH का लगभग प्राइस है लगभग साढ़े छः लाख, सवा छः लाख रुपए, छः लाख तेरह हज़ार रुपये के आसपास से लेकर दस लाख बीस हज़ार रुपये तक आपको ये गाड़ी एक्स शोरूम देखने के लिए मिल जाती है। और उसी के अलावा हर स्टेट के अंदर आप लोग ऑन रोड जाओगे तो अलग अलग प्राइस डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा। अब टाटा इस प्राइस के ऊपर इंक्रीमेंट कितना करेंगे तो आप लोग मान के चलो कम से कम बीस हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये के बीच में आपको प्राइस गाड़ी के ऊपर बढ़ा हुआ देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आजकल कंपनियों को पैसे बढ़ाने के लिए बस कोई त-, कोई ना कोई रीज़न चाहिए, तो उसके लिए सबसे बढ़िया रीज़न बन जाता है facelift निकाल दो, पैसा बढ़ा दो। खैर चलो facelift निकलेगा तो आपको काफ़ी कुछ नया भी देखने के लिए मिलेगा। अब बात करते हैं इस गाड़ी के अंदर चेंजेस क्या क्या आने वाले हैं। डायमेंशंस की प्लेटफॉर्म की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो सब कुछ सेम रहने वाला है। अल्फा आर्क प्लेटफॉर्म के ऊपर ही गाड़ी बेस्ड रहेगी, बिल्ड क्वालिटी के अंदर कोई चेंजेस नहीं आएंगे। ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा सेफ है, सॉलिड है। 90 डिग्री तक ओपन होने वाले आप लोगों को इस गाड़ी के अंदर डोर्स देखने के लिए मिलते हैं, तो वो सारी चीज़ें एज it is same रहने वाली है, उनमें कोई फ़र्क नहीं आएगा। मेजर जो चेंजेस आएंगे वो आएंगे इस गाड़ी के फ्रंट डिज़ाइन के अंदर। अभी अपना फ्रंट डिज़ाइन जो है आपको TATA PUNCH ev जैसी दिखा करेगी। अब चाहे वो इसके अंदर फ्रंट के अंदर आने वाला कनेक्टेड एलईडी डीआरएल हो या फिर इसकी लाइट्स का सेटअप हो, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे कैरी करने वाली है न्यू जो TATA PUNCH ev आई है उसके जैसी। एलईडी लाइट्स वगैरह भी अब आप लोगों को इसके अंदर देखने के लिए मिलने वाली है, जैसे कि टाटा नेक्सॉन के अंदर दे रखी है उन्होंने, नेक्सॉन जैसी TATA PUNCH ev के अंदर भी आती है, तो वो चीज़ आपको इस गाड़ी के अंदर ऑलमोस्ट सेम देखने के लिए मिलेगी, तो अच्छी नजर आएगी गाड़ी। बाकी जो ईवी है उसका जो टाटा का लोगो है वो खुलता है, उसके अंदर से अपना चार्जिंग वाला स्लॉट रहता है, बट आपको इस वाले वेरिएंट में पेट्रोल वाली के अंदर वो चीज़ फिक्स देखने के लिए मिलेगी। ओवरऑल डिज़ाइन की अगर मैं बात करूँ, जो न्यू शेप के साथ इन्होंने TATA PUNCH ev निकाली है ना, तो वो शेप देखने में कहीं ना कहीं जो करंट पंच आती है उससे काफ़ी ज़्यादा मेच्योर लगती है, काफ़ी ज़्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाली है। तो वो चीज़ आपको अब न्यू पंच के अंदर भी देखने के लिए मिलेगी। जो लोग पेट्रोल या सीएनजी के अंदर लेना चाहते हैं तो उनके लिए ये एक अच्छी बात है। साइड प्रोफाइल के अंदर चेंजेस की बात करी जाए तो न्यू डिजाइन के इसके अंदर आप लोगों को एलॉय व्हील ऑफर कर देंगे। ऑलमोस्ट साइड प्रोफाइल सिमिलर रहने वाले हैं देखने में, उसमें ऐसा कोई इतने बड़े चेंजेस देखने के लिए नहीं आने वाले हैं। अब अगर मैं रियर की बात करता हूँ तो रियर के अंदर क्या क्या चीज़ों का चेंज देखने के लिए मिलेगा वो भी मैं बता देता हूँ। ये एक फेस लिफ्ट है, इस चीज़ को ध्यान में रखना कि इसके अंदर कोई बहुत तगड़े अपग्रेड्स नहीं आएंगे। फेस लिफ्ट के अंदर जो माइनर से चेंजेस होते हैं थोड़ा बहुत फर्क कर देते हैं, वही चीज़ इसके साथ भी रहने वाली है। रियर में ऑलमोस्ट आप लोगों को सिमिलरिटीज देखने के लिए मिलेंगी। एक्सपेक्ट करा जा रहा है कि कनेक्टेड टेल लैंप ऑफर कर दें। अभी इस चीज़ के ऊपर कंफर्म नहीं कहता, अभी आने वाले टाइम में इस चीज़ के ऊपर न्यूज़ निकल कर सामने आएगी तो मैं बता दूंगा। जहां तक कनेक्टेड टेल लैंप ऑफर कर देंगे तो वो अच्छी नजर आने वाली है, कहीं ना कहीं जो पंच की टेल सेक्शन है रियर से जो लुक है वो अच्छी नजर आएगी। और ओवरऑल tata punch के साथ एक बहुत बड़ा यूएसपी पता है क्या है, ये गाड़ी है तो माइक्रो एसयूवी, छोटी सी है टिंगू सी, बट अगर इस गाड़ी की रोड प्रेजेंस देखोगे या चलती हुई आती हुई देखोगे तो आपको मस्त नजर आती है। क्या कुछ आप लोगों को इस गाड़ी के अंदर नया देखने के लिए मिलने वाला है उस बारे में मैं आप लोगों से थोड़ी सी बात कर लेता हूँ। जैसे कि आप लोगों ने tata punch ev के अंदर देखा, उन्होंने काफ़ी कुछ नया आप लोगों को इंट्रोड्यूस करवाया। बढ़िया लग रही है गाड़ियाँ देखने में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ऐसी कुछ काफ़ी सारी नई नई चीज़ें आपको इसके अंदर भी देखने के लिए मिलने वाली हैं। जैसे कि सबसे पहले टाटा ने आजकल अपनी सब गाड़ियों के अंदर सबसे पहले ट्विन स्पोक जो स्टीयरिंग व्हील है ये देने लगे हैं, टू स्पोक कह सकते हो आप इसे। सेंटर के अंदर इल्यूमिनेटेड टाटा का लोगो देखने के लिए मिलेगा जो कि एक बढ़िया चीज़ है। स्टीयरिंग व्हील अब आपकी जो स्टैंडर्ड जो आपकी टाटा की ये पंच आती है उसमें से चेंज करके थ्री स्पोक वाले के बदले टू स्पोक मिलेगा, वो भी फ्लैट बॉटम के साथ में, जो कि एक अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छा लगता है वाला स्टीयरिंग व्हील। सेकंड चीज़ की बात करी जाए तो इंटीरियर के अंदर आप लोगों को न्यू कलर स्कीम देखने के लिए मिलने वाली है, डुअल टोन का ऑप्शन रहेगा। अब जहां तक है सेवन इंचेस की जो फ्लोटिंग स्क्रीन है इसको निकाल के फेंकेंगे और अब आपको यहाँ पे बड़ी स्क्रीन टेन इंचेस तक की देखने के लिए मिलेगी। हो सकता है सेम ये वाली बड़ी भी दे दें, इसमें भी कोई ज़्यादा कोई ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है, क्योंकि भैया पैसे तो बढ़ेंगे गाड़ी के ऊपर, तो ये बड़ी वाली स्क्रीन भी दे सकते हैं आपको। Top of the line variant में ग्यारह बारह लाख रुपए की आप गाड़ी खरीदोगे तो इतना तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो वो चीज़ मिल जाएगी इस गाड़ी के अंदर। एंड उसी के साथ साथ अगर एक और बढ़िया चीज़ की बात करी जाए तो इस गाड़ी का जो इंटीरियर है उसमें आप लोगों को जैसे बाहर बॉडी कलर जो होता है ब्लू कलर होता है तो वैसे कुछ एसी वेंट के ऊपर ये कलर देते हैं, तो वो चीज़ अब इसके अंदर से जहाँ तक है हटा देंगे, अपना नॉर्मल जैसी गाड़ी रहती है वैसी करेंगे तो वो चीज़ थोड़ा सा लोगों को ज़्यादा पसंद आती है। उसी के साथ साथ अगर मैं इसके क्लाइमेट कंट्रोल की बात करूँ तो आपको सारा का सारा टच बेस्ड देखने के लिए मिलने वाला है। पहले बटन वटन से रहते थे, अब मगर आपको टाटा थोड़ा सा टच बेस देने लगे जो थोड़ा फैंसी लगता है देखने में, फ्यूचरिस्टिक कह सकते हो। प्रैक्टिकलिटी की बात करी जाए तो पुराना वाला जो फिजिकल बटन होते हैं वो थोड़ा सा प्रैक्टिकल इसके सामने ज़्यादा नजर आता है। बाकी उसी के अलावा अगर देखो अलग चीज़ और चीज़ों की मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ तो गाड़ी के अंदर क्या कुछ ऐसे FEATURES हैं जो आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हो आएंगे या नहीं आएंगे, तो मैं वो बता देता हूँ। आप में से काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि इस गाड़ी के अंदर 360 डिग्री कैमरा देखने के लिए मिलेगा, तो वो इस गाड़ी में नहीं आएगा। पहली बात, एक तो इतनी छोटी गाड़ी में उस फीचर की ज़रूरत ही नहीं है। अब टाटा ने जब इलेक्ट्रिक के अंदर सत्रह लाख रुपए ले लिए कस्टमर से तो कहीं तो उस चीज़ को जस्टिफाई करेंगे, इन्होंने कहा डालो 360 डिग्री कैमरा। हालांकि इतनी छोटी गाड़ी में भी अगर आपको 360 डिग्री कैमरे की ज़रूरत पड़ने लगी तो फिर आप कल के दिन को फॉर्चूनर एक्सयूवी सेवन डबल ओ जैसी गाड़ियाँ कैसे ड्राइव करोगे, तो थोड़ी सी अपनी स्किल्स इंप्रूव करनी चाहिए।
सेकंड चीज़, इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को एयर वेंटिलेटेड सीट्स देखने के लिए नहीं मिलने वाली हैं। हालांकि फीचर बहुत ज़बरदस्त है, मस्त है, एकदम ठंडा ठंडा कर देता है, बट आपको इसके अंदर वो फीचर नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर वो फीचर ऐड करेंगे गाड़ी की जो कॉस्टिंग है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और अगर पेट्रोल के अंदर गाड़ी इतनी महंगी कर देंगे चौदह पंद्रह लाख रुपए की, तो कौन ही tata punch खरीदेगा, क्योंकि ये एक वैल्यू फॉर मनी कार है। थर्ड चीज़, आप में से काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि गाड़ी के अंदर आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक देखने के लिए मिलेगा, तो मैं बता दूं वो भी आपको इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। अगेन वो भी एक थोड़ा सा एक्सपेंसिव वाला फीचर आ जाता है। तो इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को जो नॉर्मल हैंड ब्रेक होता है, जैसे कि उसको खींच के लगाते हैं हटाते हैं, वैसे ही देखने के लिए मिलेगा। तो मुझे नहीं लगता वो कोई दिक्कत वाली चीज़ भी है। यहाँ पे टाटा ने समझदारी करी, करी है, ये फालतू की चीज़ इसके अंदर से हटाई दी है, जिससे कहीं ना कहीं गाड़ी की जो कॉस्ट है वो कमी होगी। नेक्स्ट जो इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को नहीं देखने के लिए मिलेगी वो जहाँ तक है इसके अंदर इलेक्ट्रोक्रोमिक आईआरवीएम इस गाड़ी के अंदर नहीं आएगा, आपको नॉर्मल आईआरवीएम इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेगा। उसी के अलावा अगर टायर साइज़ की बात करी जाए या ओवरऑल चीज़ों की बात करी जाए तो वो सब चीज़ें आपको इसके अंदर एज it is same देखने के लिए मिलने वाली है। टायर साइज़ वगैरह आपको सेम देखने के लिए मिलेगा, आर्म रेस्ट वगैरह गाड़ी के अंदर रहने वाला है जो कि एक बढ़िया फीचर है। एंड उसी के साथ साथ जो ओवरऑल इसकी डायमेंशन है या फिर ओवरऑल जो गाड़ी का साइज़ है वो आपको सेम देखने के लिए मिलेगा। उसके अंदर टाटा वालों ने कुछ छेड़खानी नहीं करी है। अब सवाल आता है कि ये गाड़ी कब तक लॉन्च होगी और क्या हम इस गाड़ी को ले सकते हैं। तो भाई लेने के लिए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ले सकते हो। टाटा की गाड़ी है, सॉलिड है, बिल्ड क्वालिटी क्वालिटी बढ़िया, चलने चलाने में मस्त है, एवरेज मिल जाती है अट्ठारह बीस की। सीएनजी पे आईसीएनजी में भी आती है, ट्विन सिलेंडर का सेटअप देते हैं, इलेक्ट्रिक सनरूफ भी इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो फीचर वीचर भी काफ़ी सारे बढ़िया है, ओवरऑल काफ़ी सारे ऑप्शन भी रहते हैं। इलेक्ट्रिक के अंदर भी आ गई है, आप तो इलेक्ट्रिक में भी ले सकते हो, पर महंगी बहुत है। तो यहाँ पे मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा अगर किसी को लेने का मन है तो डेफिनेटली गो फॉर it, आप लोग जाके इसको ले सकते हो। अब सवाल आता है गाड़ी आएगी कब तक। इस गाड़ी का जो एक्सपेक्टेड लॉन्च है वो आप लोग मिड 2024 के बाद का ही मान के चलो, या फिर इसके लिए आप यूँ भी कह सकते हो कि 2024 के थर्ड क्वार्टर में ये गाड़ी इंडियन मार्केट के अंदर आपको देखने के लिए मिल सकती है। और एक मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ, जितने भी फेस लिफ्टेड गाड़ी आने वाली है इंडियन मार्केट में उनके ऊपर अगर आप लोगों को वीडियो देखनी है तो कमेंट करके बता देना, नेक्स्ट वीडियो उस टॉपिक के ऊपर आप लोगों के लिए आ जाएगी। आज की इस वीडियो में इतनी ही इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो बिना सोचे समझे फटाफट लाइक कर दो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब हो जाना चाहिए, मुझे नहीं पता, बस कर दो अब। ठीक है, मिलता है आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।